कि क्या है अच्छा गुड़ लग टेप दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा अगर मुहमद साब की शिक्षाओं पर मनन किया जाए, मुस्लिम शिक्षा जो है उनकी शिक्षाओं पर मनन किया जाए, तो दो बाते उनमें सबसे एहम है पहली क्या है, मुहमद साब की जो शिक्षाओं है, वो किसी भी एक देश के लिए नहीं है या किसी भी धर्म के लिए नहीं हिंदो मुस्लिम से किसा ऐसा नहीं है, सब के लिए है और दूसरी जो उनकी शिक्षाए हैं आज से डेड़ हजा साल पहले जितनी प्रासंगिक थी आज भी उतनी है जीवन का कोई ऐसा पहलू नहीं जिसे बैतर बनाने अच्छाई को सिकार करने के लिए महम्मद साब ने कोई संदेश न दिया हो उनकी जो बाते हैं वो इनसानों को सच की रहा दिखाती है अर्थशास्त, एकॉनमिक्स बले ही ब्याज को मूल धन का किराया, शुल्क या कुछ और माने लेकिन जो इसलाम धर्म में ब्याज को ममनू माना गया, नुचित माना गया है इसलाम के मुताबिक ब्याज एक ऐसी विवस्ता है, जो अमीर को और अमीर बनाती है और गरीब को और गरीब बनाती है इस प्रकार ये एक शोशन का जरिया है, पवित्र कुर्वाँ, कुरान इस पस्ट रूप से ब्याज को वर्जित मानती है इंसानों के लिए कहा गया है हे इमान वालों दो गुना और चार गुना करके ब्याज मत खाया करो उस मालिक से डरो ब्याज खाने से बरकत खत्म हो जाती है ब्याज की कमाई से बरकत खत्म हो जाती है इससे इंसान द्वारा किये गए पुन्ने भी खत्म हो जाते हैं ध्यान रखें ब्याज जो है वो धन को कम करता है लेकिन दान पुन्ने से धन कम नहीं होता जो लोग ब्याज हासिल करने का निश्य कर चुके हैं उनके लिए बहाने बनाते हैं उसके लिए ये एक शैतानी धोका है जो लोग व्याज लेने को सही कारोबार साबित करने की कोशिश करते हैं कि साब ये तो हमारा बिजनेस है और लोगों को भी यकीन दिलाते हैं कि व्याज लेना उचित है तो ऐसे लोगों को भी इसी प्रकार के शैतानी द्रोके के शिकात रोते है तो जो लोग व्याज खाते हैं उनके बारे में कहा गया है कि कयामत के दिन खड़े नहीं हो सकते हैं उसी तरीके से जैसे किसी को शैतान ने छुकर पागल कर दिया हो या इसलिए क्योंकि वे कहा करते थे कि व्यपार भी तो व्याज के समान है व्यपार को वैद कहा गया है व्याज को पूरी तरीके से अवैद कहा गया है जो लोग इस हिदायत के बाद व्याज लेना बंद कर देंगे उनका मामला हुजूर को सुपुर दे लेकिन तमाम जानकारी के बाद जो नहीं समला जिसने ब्याज लेना जारी रखा उसके आगे नार किये जीवन नहीं उसकी कोई मुक्ती नहीं तो खुदा के वास्ते उस मालिक से डरिये और जो कुछ भी ब्याज में से शेश रह गया है उसे छोड़ दीजिए यदि तुम सचे दिल से इमान रखते हो ना तुम खुद जुल्म करो और ना तुम पर जुल्म किया जाए अगर तुमारे पास धन हो तो जरतमंद लोगों को करज दो उन्हें वापसी के लिए कम से गम इतना तो समय दो की करजदार इंसान उसे आसानी से वापस लोटा सके आत्मत्या नहीं करी किसी वास्विक वो अवश्यम भावी जो मजबूरी होती है कि कई जान बूच के कोई नहीं लेकिन मजबूरी है अगर उस मजबूरी में अगर वो तुमारा समय पर धन नहीं लोटा सके तो उस पर कभी सक्ती मत करो उसका अपमान मत करो गालियं मत दो उसे ओर समय दो रोजी कमाने का गलत तरीका गलत साधन गलत रास्ता मत अपनाईे मालिक से ड़ते वे उसकी नाफन मानी से बसते वे सई जायज हलाल तरीके अपनाईें हराम रोजी के करीब भी मत जाएए